शिवानी कुमारी छिपा रही थी अपना स्ली चेहरा बॉइफ्रेंट ने खोल दी पोल एक जटकी में बरबाद हो गई शिवानी की बनी बनाई शोहरत शिवानी की बॉइफ्रेंट ने खोला ऐसा राज के शिवानी के फैंस को लगा तगड़ा जटका लोगों ने कहां शिवानी कुमारी इन दिनों बिक बोस के घर में जमकर बनी हुई है उत्रप्रदेश के और यह जिले की रहनी वाली शिवानी कुमारी अपने देशी अंदाद से दर्श्रकों का ध्यान अपनी ओर खींच रही है हालंकि इस बार वो शो की बजाए अपनी निज्दी आ सकता है या दोस्तो आखिर कौन है ये शक्स और किस तरह से कर रहा है शिवानी का बॉइट्रेंट होने का दावा आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे पूरी ख़बर लेकिन उससे पहले आप से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप भी शिवानी कुमारी के फैंस बतादे की दोस्तो बिग बॉइट्रेंटी सीजन 3 में जब से शिवानी कुमारी ने एंट्री मारी है तब से वो लगतार सुर्ख्यों में बनी हुई है फैंस भी सोशल मीडिया पर उन्हें जम कर सपोर्ट कर रही है आलंकि अब शिवानी की पॉल पट्टी खोलने के लिए बतादे की बिग बॉस के घर में ज़ानी के बाद वह ऐसा क्यों कह रही है कि उनका कोई बॉइफ्रेंड नहीं है बतादे की अमित ने अभिशेक नाम के एक शक्स पर आरोप लगाय कि शिवानी कुमारी जिस अभिशेक को भाई भाई कहती है वह अभिशेक और मैं कुछ व खरिवार से आती है और उन्होंने बहुत गरीबी देखी है सवाल पर अमित मिश्रा ने शिवानी की पोल खोली और कहा वो जूट बोल रही है वो गरीब थी पर अब नहीं है पता नहीं वह ऐसा दिखाने की कोशिश क्यों कर रही है आमित का कहना है कि शिवानी जो असल में बिग बॉस में वह दिखा नहीं रही है वह है कुछ और और बिग बॉस में कुछ और दिखा रही है बिग बॉस के घर में शिवानी का बार बार बेहोश हो जाना भी फेक है आमित मिश्रा ने मीडिया से बात कीट कर बताया कि हमने तीन साल पहले साथ काम शुरू किया था अब वहे उसे समय बाइरल हुई थी हम दोनों ने कॉलाबोरेशन किया था फिर दोस्ती बड़ी नजदी किया बढ़ी और फिर हम दोनों ने एक दूजे को प्रपोस किया हालंकि अब वो घर में इस बात से चौम मुकर रही है कि उनका कोई बॉइफ्रेंड नहीं है यह मुझ शिवा आजाद की रेपोर्ट लेटिस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल न्यूज इंडिया फस्ट को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें एंड येस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले